दोस्तो बैसे तो सार्क के बारे में हम कुछ ना कुछ जानते जरूर हैं और ये मचली चार सबसे खतरनाग मचलियों में गिनी जाती है इस मचली को देख कर कोई भी इंसान डर सकता है और इसके पास जाने की जुर्रत भी नहीं करता फिल्ड सार्क देखने में पत्तर की जैसी होती है इस कारण ये समुद्र के वाता वरण में आसानी से घुल मिल जाती है और ये मचली काफी तेजी के साथ अपने सिकार पर तूट पड़ती है बैसे तो इस मचली को बहुत ही कम देखा जाता है क्योंकि ये गहरे पानी के अंदर जाकर रहती है तो ऐसे अमेजिंग फैट के लिए हमारे चैनलों को सब्सक्राइब जरूर करने